ओके, हेलो एवरीवन, एक और capillary rise पे एक बढ़िया क्वेश्चन, इसको हम लोग आज सॉल्व करेंगे। ये प्रॉब्लम भी मैंने कहीं से तो लिया है, अच्छा लगा। और ये प्रॉब्लम दो कंसेप्ट्स को <clears throat> मिला के बना, एक तो हाइड्रोस्टेटिक प्रेशर ड्रॉप और capillary rise. तो देखते हैं question. Container is partially filled with a liquid. ये कंटेनर है, रो टू density से भरा हुआ है। इसमें कैपिलरी ट्यूब जिसकी रेडियस are दिया हुआ है डिप की जाती है, और इस कंटेनर जो कि रो टू density के liquid से भरा हुआ था, इसमें टॉप में रो वन density का liquid भी डाला जाता है स्लोली। तो capillary rise बोलता है कि एच है, और जो height of the rho one density liquid था वो भी एच ही है। ओके, एक चीज़ और दिया हुआ है, ज़ीरो कॉन्टैक्ट एंगल दिया हुआ है। आपको surface tension की वैल्यू निकालनी है in H, H rho one rho two और आर के टर्म्स में। तो <clears throat> ठीक है, ये क्वेश्चन नॉर्मल क्वेश्चन से थोड़ा सा डिफरेंट है। नॉर्मल में हम लोग जो नॉर्मल में हम लोग डेरिवेशन करते हैं उसमें जो ये density एच है, रो वन, जो ये रो वन liquid भर दिया गया है वो नॉर्मली नहीं होता है। तो हम लोग सिंपली प्रेशर ड्रॉप दो जगह से निकालते हैं और इक्वेट कर देते हैं। यहाँ पे भी हम वही करेंगे, प्रेशर ड्रॉप देखेंगे कहाँ से कहाँ इक्वेट कर सकते हैं और सॉल्व करेंगे। अच्छा, एक चीज़ और दिया हुआ है, contact angle is zero. Contact angle zero का मतलब क्या हुआ कि जो रेडियस ऑफ मेनिस्कस होगा वो रेडियस ऑफ capillary के बराबर हो जाएगा। देखिए कैसे, ज़ीरो कॉन्टैक्ट एंगल मीन्स ये सेमी सर्कल बन जाएगा, तो ये जो रेडियस इसका हो जाएगा ये आर और ये आर सेम हो जाएगा। तो इसका डेटा देने का मतलब यही हुआ है। तो देखिए सॉल्व करते हैं, जैसे हम लोग नॉर्मल सॉल्व करते हैं नॉर्मल क्वेश्चन को जो जिसमें कि रो वन नहीं होता है वैसे ही करेंगे, स्टार्ट वैसे ही करेंगे। तो P naught minus P T, ये मान लीजिए ये पी टी है, P naught minus P T two T by R, okay, इसमें कोई शक नहीं है, कोई शक की गुंजाइश ही नहीं है। फिर मैंने पी टू, ये पॉइंट पी टू लिखा मैंने, ये जो P one P two P three एक ही हाइट पे है। P two minus P T, P two minus P T height के डिफरेंस से स्टेटिक प्रेशर एच है, तो ये रो टू जी एच हो गया। ध्यान दीजिए रो टू जी एच है क्योंकि इसमें जो है रो टू density वाला liquid ही भरा हुआ है। ओके, इसके लिए मैंने रो टू जी एच लिखा। इन दोनों इक्वेशंस को मैंने घटाया क्योंकि मेरे को P two minus P, P naught निकालना है। P two minus P naught कितना आया, rho G H minus two T by R. एक इक्वेशन यहाँ से आ गई। अगर मैं एक इक्वेशन और कहीं से यूज़ करके P two minus P naught निकाल लूँ, दोनों के इक्वेट कर दूँ, तो I can solve for T.
तो अब देखिए P two minus P three इसका हम लोग यूज़ करेंगे, P two is equal to P three sorry, और P three minus P naught क्या है देखिए, खाली अगर मैं इस liquid को देखूँ रो वन density को, तो मैं P three minus P naught should be equal to rho one G H. ये रो वन है, ये हाइट भी एच है, तो यहाँ पे जो प्रेशर होगा और जो यहाँ प्रेशर होगा दोनों में difference rho one G H का ही होगा। ओके, तो रो वन जी एच लिखा मैंने। <clears throat> अच्छा, P three is equal to P two है, तो ये पी थ्री और पी टू इक्वल हैं, तो P three minus P naught should be equal to P two minus P naught. P three minus P naught देखिए रो वन जी एच है, P three minus P one is rho one G H. Okay, P two minus P naught is rho two G H minus two T by R, दोनों को मैं इक्वेट कर दूंगा। Rho two G H minus two T by R should be equal to rho one G H. Rho G H को इधर लेके आए, टू टी बाई आर को उधर लेके गए, तो यहाँ से मेरा surface tension निकल के आया H rho G rho two minus rho one, sorry H R G rho two minus rho one divide by two, question निकल के आया। तो ये एक सिंपल सा क्वेश्चन है, बट एक अच्छा क्वेश्चन है। आपको एक बार आप खुद से ट्राई कीजिए, सॉल्यूशन देखने से पहले आप एक बार क्वेश्चन को खुद से ट्राई कीजिए, किया कीजिए। ये हर क्वेश्चन के लिए लागू होती है बात। आप कोई भी क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन देखिए एकदम सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड था, इसमें कुछ बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्सिटी नहीं है, बट फिर भी it is a nicely build question. तो ये क्वेश्चन कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में भी आ सकता है। It has full potential to be appeared in any of the competitive exams. Try कीजिए। Okay, bye bye.